जब आप पवित्र हैं तो घबराहट क्यों है? और जो गड़बड़ किया है सबको एक मंच पर ले आओ ताकि हम सब लोग बच जाएंगे। इस बार देश भ्रष्टाचार मुक्त बनेगा। आप लोग जो बोल रहे हैं मुख्यमंत्री जी की एक साथ एक साथ आए हैं, तो एक साथ क्यों आए थे? कौन सा उद्देश्य की पूर्ति के लिए? भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए ना। आपने एक साथ एक मंच पर इसलिए घबराहट में जुटे जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी लाल किला से घोषणा किया कि कोई भी भ्रष्टाचार मुक्त देश बनेगा, कोई भ्रष्टाचारी नहीं बचेगा, तो आपको डर भी लग रहा था कि हम भी तो कुछ गड़बड़ करवे किए हैं, और जो गड़बड़ किया है सबको एक मंच पर ले आओ ताकि हम सब लोग बच जाएंगे। जब आप पवित्र हैं तो घबराहट क्यों है? देश को लूटने का भी, देश की जनता के पैसे को लूटने का अधिकार सत्ता में आकर के बैठने वाले लोगों को नहीं दिया है संविधान। हमारे महात्मा गांधी जी, लोहिया जी, जयप्रकाश नारायण जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, सबने कहा था कि जाति विहीन समाज बनाओ, भ्रष्टाचार मुक्त राष्ट्र बनाओ। आपने तो जाति विहीन समाज नहीं बनाया, जातीय उन्माद पैदा कर रहे हैं, अब भ्रष्टाचार के गंगोत्री में गोता लगा रहे हैं। तो परेशानी तो बढ़ रही है, पब्लिक जान रही है कि नरेंद्र मोदी जी जब जब दबिश बढ़ाते हैं तो ये लोग छाती पीटने लगते हैं, चिल्लाते हैं। चिल्लाइए, इस बार देश भ्रष्टाचार मुक्त बनेगा और भ्रष्टाचार मुक्त के लिए सबको मिलकर करके राष्ट्रवाद के पथ पर चलना चाहिए। हम पवित्र हैं, कोई आरोप भी लगाएगा जांच ले एजेंसी, एजेंसी जांच ले, हम पवित्र हैं तो पवित्र रहेंगे। कई आरोप लगाता है, विधायिका में बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं, आरोप लगाने के बाद भी सच से जब सामने आता है तो उसकी सम्मान और बढ़ जाता है। घबराहट नहीं होनी चाहिए। लेकिन आप जिस उद्देश्य के लिए एक मंच पर जुटे हैं कि हम सब लोग जुट जाएंगे, सारा भ्रष्टाचारी तो लोग दबा देगा, जांच एजेंसी को प्रभावित कर देंगे, संवैधानिक सं-, संवैधानिक संस्थाओं पर विश्वास व्यक्त करने की बजाय उसकी खिल्ली उड़ा रहे हैं, उसको डराने धमकाने का खेल खेलिएगा तो परिणाम के लिए तैयार रहिए।
चिराग पासवान ने मुलाकात की है अमित शाह से, कहा है बिहार में राष्ट्रपति शासन लगनी चाहिए।
देखिए, बिहार में घोर अराजकता का वातावरण है और हमने भी राज्यपाल महोदय से मिलके कहा है कि इस अराजकता को रोकने के लिए अपराध और भ्रष्टाचार चरम पर पहुंच रहा है, इसको रोकने के लिए आपको कदम उठाना चाहिए।
जेडीयू कह रही है कि आपकी अति पिछड़ा से
लेकिन जदयू के राष्ट्रीय महासचिव केसी त्यागी ने कहा है कि चिराग पासवान का यह कदम अलोकतांत्रिक है, सत्ताधारी पार्टी को हटाया नहीं जा सकता है।
हमने तो पहले ही कहा कि सत्ताधारी दल का जिम्मेवारी है अपराध और भ्रष्टाचार मुक्त राज्य शासन देना। अपराध भ्रष्टाचार मुक्त शासन अगर जो नहीं दे पाते हैं और जब सत्ता में अपराधियों और भ्रष्टाचारियों की भागीदारी हो जाए तो क्या आंख मूंद कर लोग बैठे रहेंगे? लोकतंत्र में आंख मूंद कर बैठा नहीं जा, जा सकता है। राज्यपाल और केंद्र इस पर संज्ञान लेनी चाहिए।